हे गाइस, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel पे। मैं हूं Mukund Pathak और आज हम इस वीडियो में बेसिकली डिस्कस कर रहे हैं Maharashtra HSC and HSC board examination के बारे में गाइस। ठीक है, टेंथ एंड ट्वेल्थ जो बोर्ड एग्ज़ाम है गाइस, इसके बारे में हम बात कर रहे हैं और कंटिन्यूसली बच्चे भी वेट कर रहे हैं कि कब उनका रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा, क्योंकि बहुत ही बच्चे बेताब है अपने रिजल्ट्स को जानने के लिए, क्योंकि लोग लॉकडाउन के बाद, कोविड के बाद जाके प्रैक्टिकल एग्ज़ाम यानी कि फिज़िकली एग्ज़ाम कंडक्ट किया गया था गाइस। तो इसीलिए बच्चे भी यही चाहते हैं कि उनका रिजल्ट जल्द से जल्द डिक्लेयर हो और उनको पता चले कि उनका परफॉर्मेंस क्या है और उसके बेस पे वो फर्दर स्टडी को कंटिन्यू कर सके गाइस। तो यहाँ पे ये जो क्वेश्चन था कंटिन्यूसली सोशल मीडिया पे और कंटिन्यूसली जो न्यूज़ चैनल वाले लोग हैं वो भी कंटिन्यूसली कर रहे थे एजुकेशन मिनिस्टर से कि कब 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 आएगा रिजल्ट्स गाइस। तो आज फाइनली जो स्कूल स्कूल मिनिस्टर जो हैं, ठीक है, Bachchu Kadu, ठीक है, इन्होंने बेसिकली डिक्लेयर किया हुआ है, ठीक है, इन्होंने बताया है कि जो टेंथ एंड ट्वेल्थ का जो रिजल्ट्स है वो आने वाला है, ठीक है। उन्होंने उस क्वेश्चन का भी आंसर दिया क्योंकि मई मंथ आ गया और मई मंथ का एंडिंग भी आ गया है गाइस, जैसे आपको मालूम है। तो और अगर हम कोविड के पहले का सिचुएशन देखें तो जो टेंथ एंड ट्वेल्थ के जो रिजल्ट्स होते हैं मई एंड में या मई जून स्टार्टिंग में ही डिक्लेयर कर दिया जाता है, राइट। तो इसीलिए सब इंतज़ार कर रहे हैं कि अब तो मई मंथ का एंड भी आ गया है और जून स्टार्ट होने वाला है कुछ ही दिन में, तो अब ये रिजल्ट कब डिक्लेयर होगा, क्योंकि पहले कैसा होता था कि डेट सबको मालूम हो जाता था कि डेट ये डेट पे अब रिजल्ट्स आ जाएगा, लेकिन अभी तक डेट भी डिक्लेयर नहीं किया गया है और मंथ भी एंड होने जा रहा है। तो इसीलिए गाइज, तो जो अपने state for school education minister Bachchu Kadu ji हैं, ठीक है, इन्होंने बोला हुआ है कि जो बोर्ड एग्ज़ाम्स कंडक्ट किए गए थे गाइस, ठीक है, आफ्टर कोविड, उसके रिजल्ट्स बहुत जल्दी डिक्लेयर कर दिए जाएंगे। यानी कि उन्होंने एक डे दे दिया गया है, ठीक है, डे दिया हुआ है, यानी कि डेज दिया हुआ है कि ये डेज पे ही आपका डिक्लेयर होगा, यानी कि फिफ्टीन डेज का टाइम लिया हुआ है, ठीक है, पंद्रह दिन देख सकते हो यहाँ पे। He said that the results of the board will be announce in the next fifteen days, ठीक है, पंद्रह दिन के बाद आपका जो रिजल्ट्स है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा गाइस। तो be ready for your results and all the best for your results. अच्छे रिजल्ट्स है और आप पास हो जाओ अच्छे मार्क्स से, अपने जो फ्यूचर का जो गोल सेट किया हुआ है आपने, देखिए अपनी फर्दर स्टडी जो सेट की है उसको वो आप कंटिन्यू कर सकते हो, राइट। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि टेंथ एंड जो टेंथ एंड ट्वेल्थ का जो रिजल्ट है गाइस वो कब आएगा, तो ये मैंने बता दिया, क्योंकि ये जो था ठीक है आफ्टर फिफ्टीन डेज़ का, तो ये Bachchu Kadu ने ही बोला हुआ है, ठीक है, उनका ये स्टेटमेंट है। और यहाँ पे जो बीच में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, ठीक है, जिसके अंदर न्यूज़ चैनल वाले ने यहाँ पे क्वेश्चन उठाया था। ऑब्वियसली आप जैसे देखते हो कि जो न्यूज़ चैनल वाले लोग हैं वो भी एजुकेशन में बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट करते हैं, वो भी जानना चाहते हैं कि कब रिजल्ट्स आएगा, क्योंकि अपने महाराष्ट्र एग्ज़ाम्स हुए थे बेसिकली, तो वो भी चाहते हैं कि देखना चाहते हैं कि कौन सबसे टॉप पे है, ठीक है। और पहली तो बात यह है कि आप लोग जनरेशन्स हो इंडिया के, ठीक है, तो यही चाहते हैं कि जो रिजल्ट्स हो वो जल्द से जल्द डिक्लेयर किया जाए। जल्द से जल्द मतलब इतना घाई करके नहीं, लेकिन अच्छे तरीके से जल्द से जल्द डिक्लेयर कर दिया जाए। तो यहाँ पे जो बोला गया है कि जो टेंथ एंड ट्वेल्थ का रिजल्ट है गाइस वो नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में, नेक्स्ट पंद्रह दिन में, ठीक है, डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो पंद्रह दिन काउंटिंग चालू कर दो गाइस, देखते हैं क्या होता है। और जैसे ही कोई न्यूज़ आएगी मैं आप तक पहुंचाते रहूँगा, कोई भी अपडेट आएगा गाइस ऑफिशियली वेबसाइट पे भी मैं विजिट कर रहा हूँ, ठीक है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हूँ। ऑफिशियली वेबसाइट पे जैसे ही आएगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा और आपको भी पता चल जाएगा, क्योंकि न्यूज़ चैनल से, सोशल मीडिया से और इंटरनेट है, तो आपको सब जगह से पता चल जाएगा, राइट। लेकिन फिर भी मैं अपने चैनल के थ्रू आपको अपडेट दूंगा गाइस, जैसे ही आएगा, ठीक है, मैं आपको अपडेट दूंगा कि रिजल्ट आपका डिक्लेयर होने वाला है, डेट डिक्लेयर हो गया, फाइनल डेट जैसे ही आएगा, ठीक है। अभी तो पंद्रह दिन बोला हुआ है, ठीक है, आज से पंद्रह दिन भी काउंट करोगे तो आप नेक्स्ट वीक में चले जाओगे जून के। यहाँ पे गाइस एक और स्टेटमेंट दिया गया है बाय Bachchu Kadu के थ्रू, ठीक है। इन्होंने कहा है कि जो महाराष्ट्र स्कूल्स एंड कॉलेजेस या जो भी एजुकेशन सिस्टम जिसको बोल सकते हैं, तो उनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, ठीक है, एजुकेशन क्वालिटी बहुत अच्छी है, ठीक है। अगर हम एजुकेशन की बात करें तो महाराष्ट्र में अदर स्टेट से अच्छी क्वालिटी यहाँ पे दी जा रही है, क्लियर, ताकि यहाँ की जो टीचिंग है या जो यहाँ के सिखाए जाए सब्जेक्ट्स है या जो आप सब्जेक्ट सीख रहे हो या जो आप लर्निंग कर रहे हो वो सब जगह एप्लीकेबल है। आप कोई भी स्टेट में चले जाओ, इंटरनेशनल लेवल पर चले जाओ, तो वहाँ पर वो एप्लीकेबल है गाइस, राइट। तो इस तरीके का स्टेटमेंट है गाइस। और इनका ये कहना है कि जो एजुकेशन एजुकेशन इनइक्वालिटी होती है गाइस बेसिकली, जैसे आप देखते हो कि कास्ट वाइज क्या हो जाता है, थोड़ा सा इनइक्वालिटी हो जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मेरा कोई टॉपिक कास्ट के रिलेटेड नहीं है, लेकिन यहाँ पे बोला गया है कि जो एजुकेशन इनइक्वालिटी हो जाती है गाइस, क्योंकि आप देखते हो बहुत सारी फाइनेंशियल कंडीशंस होती है तो कोई एजुकेशन कंप्लीट नहीं कर पाता, बहुत सारे रीजन्स है गाइस। तो इसीलिए जो एजुकेशन इनइक्वालिटी है गाइस ये बहुत ज़्यादा डेंजरस है। जैसे हम जानते हैं कि अगर सोसाइटी एजुकेट होता है, ठीक है, तो उसे आगे के जो नेशंस है, ठीक है, कंट्रीज है, वो भी एजुकेटेड होती रहेगी गाइस। तो जो एजुकेशन इनक्वालिटी है उसको रिमूव करना है, ठीक है, ये एक बहुत बड़ा पार्ट है गाइस।
तो एजुकेशन सबको मिले ताकि सब एजुकेटेड हो, सोसाइटी चेंजेस हो, कंट्री चेंज हो और डेवलपमेंट आएगा इस, राइट। तो देखिए अब आते हैं रिजल्ट्स पे, तो पंद्रह दिन वेट करेंगे गाइस, जैसे कोई अपडेट आएगा तो मैं आपको अपडेट देता रहूँगा। अभी तक आपने जितना भी देखा ये सब ए बी पी माझा के थ्रू किया गया सर्वे है गाइस, मतलब उनके थ्रू अपडेट किया हुआ ये न्यूज़ है, तो उनके थ्रू से मैं ही आपको अब यहाँ पे अपडेट कर रहा हूँ अपने चैनल पे। और आपको कुछ भी इंक्वायरीज है, आप कुछ जानना चाहते हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। और चैनल पे पहली बार हो गाइस या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, ठीक है। और बेल बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो बेसिकली गाइस पंद्रह दिन, ठीक है, और मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाया था तो वहाँ पे मैंने फर्स्ट जून बताया था, ठीक है। जैसे अपडेट आता रहेगा मैं आपको अपडेट देता रहूँगा, ठीक है। फर्स्ट जून का भी वेट करेंगे और पंद्रह दिन का भी वेट करेंगे। चलिए गाइस इस वीडियो में बस इतना ही है।